करोना काल में डॉक्टर्स ने, मेडिकल स्टाफ ने, स्वास्थिकम कर्मियों ने, पैरा मेडिकल ने लोगों की बहुत सेवा की, लोगों की जान बचाई और कई-कई डॉक्टर्स को स्वास्थिकर्मियों को मैं जानता हूं, जो कई-कई दिनों तक अपने घर ने गए, रात दिन 24 घंटे मेहनत करके उन लोगों ने हम लोगों की जान बचाई, कई डॉक्टर्स को स्वास्थिकर्मियों को मैं जानता हूं, जो लोगों की सेवा करत करते हैं उनको खुद करोना हो गया और वो दुनिया छोड़ के चले गए शहीद हो गये मूरा देश सारे इन्झानियत में सा hips कि करदार है कि इनको जतना शुक्रियादा करें उतना कम है शब्द नहीं है हमारे पास उनका शुक्रियादा करने के लिए दिल्ली सरकार अकेली सरकार है पुरी देश में हमने एक एक करोड रुपए की सहायता उन लोगों को फ्रंट लाइन वर्कर्स को कि विल स्वास्त कर्मियों को नी फ्रंट लाइन वर्कर्स को दी जो की लोगों की सेवा करते हुए जिनको करोना हो गया करोना का काम करते वे जिने करोना हो गया और जो शहीद हो गए ऐसे लोगों के परिवारों को एक एक करोड रुपे की सम्मान राशी दी हम लोगों ने अब ये समय है सभी डॉक्टर सभी स्वास्थ कर्मियों को ये कहने का ये जताने का ये बताने का कि हम सब उनके कितने शुक्र गुजार हैं, उनका सम्मान करने का, सभी डॉक्टर्स को स्वास्थ कर्मियों का सम्मान करने का, हर वर्ष देश ऐसी कुछ चुनिंदा हस्तियों को भारत रत्न और पदमा एवार्ड से सम्मानित करता है, जिन लोगों ने अपने अपने क्षेत्र के अंदर बहुत अच्छा काम किया, प्रतिभा दिखाई, इस वर्ष और ये पदमा एवार्ड के लिए, मैं तीन एवार्ड की बात कर रहा हूं, पदमभूशन, पदमविभूशन और पदमश्री, इन तीन एवार्ड के लिए केंद सरकार जनता से भी नाम मंगवाती है, और सभी राज्य सरकारों को से लिखती है कि अगर राज्य सरकारें अपने अपने राज्य से किसी ऐसी हस्ती का नाम देना चाहें, तो राज्य सरकारें भी अपने तरफ से नाम भेजती हैं पदमा एवार्ड के लिए, दिली सरकार ने दिली भेजेंगे हम अपने डॉक्टर्स को स्वास्तिकर्मियों को कहना चाहते हैं कि हम आपके शुक्र गुजार हैं और हम उनका सम्मान करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि इस बार के पद्मा वाड्स उन लोगों को डॉक्टर्स को स्वास्तिकर्मियों को दिये जाएं तो जनता को जाधा पता है कि किन डॉक्टर्स ने कितना अच्छा काम किया कितनी अच्छी सेवा कि किस डॉक्टर ने कितनी शिद्दत के साथ कितनी कुर्बानी करके सेवा कि तो एक email address हम लोग जारी कर रहे हैं इसके उपर कोई भी व्यक्ति किसी भी डॉक्टर या किसी भी स्वास्थेकर्मी का नाम और उसने क्या काम किया उसकी सारी description आप क्यूं चाहते हैं कि उनको पदमा एवार्ड मिले वो सारी description आप हमें 15 अगस्त तक भेज दीजिए कोई भी नागरिक दिल्ली का कोई भी नागरिक भेज सकता है आप हमें ये सारी details भेज दीजिए एक हम लोग ने search and screening committee बनाई है जिसके अध्यक्ष मनीश से सोधिया जी है वो committee उसके अगले 15 दिन के अंदर ये सारे नामों को screen करके decide करेंगे कि किन नामों को दिल्ली सरकार की तरफ से recommend किया जाए और फिर वो नाम हम केंदर सरकार को भेजेंगे केंदर सरकार को नाम भेजने की अंतिमतिति 15 सितंबर है तो हम चाहते हैं कि 15 अगस्त तक हमारे पास अगर नाम आ जाएंगे तो हम screening करके समय रहते किंदर सरकार को अपनी तरफ से नाम भेज देंगे मैं फिर से अपने सभी डॉक्टर सभी स्वास्थे कर्मियों का बहुत बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूं और मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि सारा देश सारा देश के पूरी दुनिया आपक किया बहारी हैं और यह चोटा सा तरीका है हमें आपको सम्मानित करने का है बहुत बहुत शुक्रिया कि पीडिया कि पीडिया